हेलो एफ्रीवन आइम श्रेया वेलकमें यू तो अड़र 24-7 इस्कूल गाइस तोड़े वी आर गोइंग तो डिसकूस अवर प्रीवियस लेक्चर देट इस डी एंड एफ ब्लॉक एलिमेंट्स गाइस हम लोग अपने लास्ट लेक्चर में डी ब्लॉक एलिमेंट्स का तो क टाउस साथ में उसके करेक्टर स्टिक्सिक्स को पड़ा लेक्चर में मैंने आपको ज़र्णक ट्रेंट्स हिसमें प्रोपर्परटीज कीमिकल प्रोपरटीज को हमने डिसकूस किया किस तरह है आपकी फिजिकल properties में atomic radii, melting boiling point, density, your colors and flames, flame test, ये सबी चीज़े हम लोगों ने अपने physical properties में पढ़ दी थी and chemical properties में different type के hydrides and oxides पढ़े, साथ में color compounds पढ़े थे, कि किस तरह से हमारे d block elements अपने color compounds का formation करता है, उसमें मैंने आपको catalyst के बारे में भी बताया है, alloy formation, interstitial state, interstitial compounds, इन सभी तरहीके के जो compounds transition elements बनाते हैं, उनका discussion हम लोगों ने lecture number 3 में किया है, guys, d block elements सिर्फ यहाँ पर नहीं खताम होता, उसमें बहुत सारे चीज़े ऐसी होती हैं, जिनको कि आपको focus करना होता है, जो कि हम already अपने previous lecture में discuss कर चुके हैं, जैसे कि आपका shielding effects हो गया, lengthenite contraction हो गया, dd transition हो गया, color spectra हो गया, जिसमें आपके color spectra या फिर color compounds कैसे बनते हैं, क्यों बनते हैं, उनका भी discussion हमने किया, जैसे कि आपका charge transfer, electron charge transfer, sigma transfer, UV radiation, sigma, sigma start arrangement, इन सभी चीज़ों का भी discussion हम लोगों ने अपने last lecture में किया, जिसमें मैंने आपको बताया किस तरह से आपकी color का recognition होता है, जब आपकी wavelength कोई भी absorb होती है, साथ में एक चीज़ हमने और बहुत important है, जो कि डिसकस किये थी कि कैसे आपकी atomic radiae D block element में vary करती है, वो अपना regular train नहीं show कर रही है, और हमारे जितने भी आपके D block के elements हैं, वो सारे transition elements नहीं होते हैं, जबके सारे transition elements D block elements होते हैं, तो ये सभी चीज़े हम लोगों ने अपने D block वाले section में complete की थी, अब guys, बात आती है हमारे F block की, तो F block elements के बारे में हम लोग discussion करेंगे, introduction of D block element हमने कर लिया है, आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं दा lengthenoids, तो lengthenoids का discussion हम लोग अब शुरू कर रहे हैं guys, introduction of F block element, तो सबसे पहले lengthenoid के अगर शुरुवात हो रही है, तो F block element का discussion होना बहुत जरूरी है, guys, जब F block element की बात आती है, मैं कुछ शुरू करूँ, उससे पहले कुछ basic चीज़े देख लेते हैं, जैसे की periodic table, मैं एक block structure बनाऊंगी आपकी periodic table का, ये वाला पार्ट हमारा होता है S block, ये वाला पार्ट हमारा होता है D block, और राइट हैंड साइड का ये पार्ट होता है हमारा P block, guys, ये जो D block है, उसमें lengthenum और actenum होते हैं, यहां से आपकी दो series निकलती हैं, और in series का हमारा नाम होता है, F block elements, टिक, समझ पारे हो, तो ये आपके कौन से होते हैं, F block elements, clear guys, इतनी बास समझ में आ गई, तो हमें क्या पता चला कि जो हमारे F block elements हैं, वो D block में से ही निकल के आ रहे हैं, है न, lengthenum और actenum series से जो निकलने वाले elements हैं, वही आपके F block elements कहलाते हैं, guys, जो हमारे elements, lengthenum के आगे के elements होते हैं, उन्हें इस lengthenum के नाम पे lengthenum series कहा गया है, जबकि जो actenum के आगे के elements, जो हमने F block में रखे हैं, उन्हें actenum के नाम पे actenum series कहा गया है, चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने topic की तरफ, और चीजों को बहुत अच्छे से समझ कर आगे बढ़ेंगे, lengthenides, यानि, lengthenides, इसका मतलब, guys, वो series, जो कि आपके lengthenides के आगे के elements से relate करती है, यानि, the lengthenide family consists 15 metallic elements, जो हमारी lengthenide family है, इसमें total हमारे 15 metallic elements होते हैं, और ये total आपके कहां से कहां तक होते हैं, lengthenum से lotatium तक पाए जाने वाले elements हमारे lengthenides कहलाते हैं, next है, all but one of which are F-block elements, इन में जितने भी आपके elements हैं lengthenides में, वो सारे elements हमारे F-block elements कहलाते हैं, the valence electron of these elements lie in 4F orbital, जो हमारी 4F orbital है, उसमें हमारे valence electron lie करते हैं, किसके lengthenides के, तो इस slide से हमने क्या-क्या चार चीज़े important सीखी, पहलों तो यह हमें पता चला कि इस lengthenides में total 15 elements होते हैं, है न, दूसरी चीज़ हमने क्या पता चला, कि guys, यह जो 15 elements होते हैं, किसके बीच में होते हैं, lengthenides to lutetium, तीसरी चीज़ हमको पता चली, कि भाई, जो इसके valence electrons होते हैं, वो आपके 4F orbital में lie करते हैं, चला, clear, अब guys, चलो, हम लोग चलते हैं, next slide, कितर नफ, जो की है, electronic configuration की, क्या है electronic configuration, the general electronic configuration of these elements, जो हमारे lengthenides हैं, उनका general electronic configuration होता है, XE4F0214, 5D021, और 6S2, क्या बोला मैंने, XE4F0214, 5F021, और 6S2, यह हमारा इसका journal electronic configuration होता है, वहीं पर lengthenum की बात करूँ, तो electronic configuration आपका 4F0, 5D1, 4S2 होता है, और वहीं पर lutetium का electronic configuration आपका, xenon 4F14, 5D1, 6S2 होता है, तो यह क्या रखते हैं, no partial field 4F orbital in their ground state, इन में क्या होता है कि आपकी partial, कोई भी ऐसी partial field 4F orbital नहीं होती, गाईज इतना परिशान मत होना, अभी जैसे हम दूसरी slide पर जाएंगे, तो यह जितना भी मैंने आपकी लिए लिखा है, सारा आपका उसमें clear करती जाओंगी, ठीक है, are considered as the length night due to their properties close to the element, इसके जो properties होती हैं, वो लगबग लगबग आपके length nights के जैसी होती हैं, इसी वज़े से हमने इसको भी length nights में consider कर लिया है, जबकि यह actually में d block का element होता है, तो guys अब देखो, यह है हमारे electronic configuration, इसकी पूरी slide को समझेंगे एक एक चीज़ को, तो guys हमारे length nights कौन कौन से हैं, lengthinum, cesium, presodium, neodium, promedium, samramium, europeum, gadolium, terbium, dacium, halonium, irbium, thulium, yattrium और lotatium, यह आपके total 15 element है, जो कि आपके क्या कहलाते हैं, F block के element कहलाते हैं, lengthinum को आप LA से represent करते हो, cerium को आप CE से represent करते हो, presodium को आप PR से represent करते हो, neodium को आप ND से represent करते हो, promedium को आप PM से represent करते हो, samaracium को आप SM से represent करते हो, europeum को आप EU से, gadolium को GD से, terbium को TB से, डिस्प्रोसियम कोREY से, हेलियम को हो से, इर्बियम को ER से, थुलियम को TM से, यट्रियम को YB से, और लुटेशियम को आप LU से रिपेजेंट करते हो तो गाइस यह तो हो गए सिम्बल, अब चलो बात कर लेते हैं अटोमिक नमबर की तो LA का atomic number है 57, तो electronic configuration आप कैसे लिखोगे, guys देखो, electronic configuration लिखने के लिए सबसे पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा, कि हमारी inert gas का complete हो रहा है, electronic configuration की नहीं हो रहा, तो वो xenon पर जाकर inert gas का electronic configuration complete हो जा रहा है, अब जो remaining है वो हम लिख लेंगे, तो वो है 4F0, 5D1, 6S2, next है 58, 58 के लिए xenon 4F1, 5D1, 4S2, अब ये देखो जरा, ये बात हो रही है, aspected, हम ये aspect करेंगे, कि हमारा ये electronic configuration आइसा होना चाहिए, बट guys, reality में क्या होता है, वो इधर मैंने लिखा है, तो देखो जरा, देखो, हमने aspect किया, कि जो lengthenum है, उसका electronic configuration जो expected है, वो 4F0, 5D1, 6S2 होना चाहिए, राइट, जबके guys, होता क्या है, देखो जरा, होता है हमारा same, 4S0, 5D1, 6S2, next देखो, समरी cerium का देखो, 4F1, 5D1, 6S2, ये हम aspect कर रहे हैं, बट guys, ऐसा होता नहीं है, होता क्या है हमारा, हमारा जो ये 1D electron है, ये आपकी F में enter कर जाता है, और आपका बन जाता है, 4F2, 5D0, 6S2, next देखो, xenon 4F2, 5D1, 6S2, है न, क्या, xenon 4F2, 6D1, 5D1, 6S2, हम क्या expect करेंगे, कि ये हमारा होना चाहिए, बट guys, होगा, क्या, ये D का एक electron F में आ जाएगा, और हो जाएगा, 4F3, 5D, 5D0, 6S2, next देखो, next है, नियोडियम, नियोडियम में क्या होगा, xenon 4F3, 5D1, 6S2, एक बाद फिर से, D का ये electron F में आ जाएगा, और आपका हो जाएगा, 4F4, 5D0, 6S2, next देखो, next है आपका, प्रोमीथियम, PM, जिसका atomic number होता है, 61, और इसमें electronic configuration, XE, 4F4, 5D1, 6S2, एक बाद फिर से, क्या होगा, ये D electron जंप करके, आपके F में आ जाएगा, और आपका हो जाएगा, XE, 5F5, 4F5, 5D0, 6S2, next देखो, समरीजियम, SM, यानि atomic number 62, इसमें आपका, expected electronic configuration, XE, 4F5, 5D1, 6S2 होता है, and guys, ये electron एक जंप करके, आपका F में आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 4F6, 5D0, 6S2 हो जाएगा, next देखो, European, जिसे आप EU से रिप्रेजेंट करते हो, atomic number 63 होता है, आपका, expected electronic configuration हो जाएगा, XE, 4F6, 5D1, 6S2, और ये electron एक इसमें जंप कर जाएगा, तो हो जाएगा, 4F7, 6D0, और 6S2, next देखो, gadolium, gadolium का symbol होता है, GD, atomic number होता है, 64, अब 64 को आप कैसे लिखोगे, देखो जरा, XE, 4F7, हमारे 14 electrons होते हैं, यानि यह half filled हो गया, आपका, 4F7, 6D1, 6S2, जब यह half filled हो गया, तो इसका मतलब इसमें electron jump नहीं करना चाहिए, तो yes guys, नहीं करता, clear, तो gadolium आपका एक unique है, जिसको मैं आपका red से कर देती हूँ, terbium, जिसका symbol होता है TB, atomic number होता है 65, तो guys, electronic configuration क्या होगा, XE4F8, 5D1, 6S2, तो यह electron F में jump कर जाएगा, तो हो जाएगा, 4F9, 5D0, 6S2, next देखो, dysprosium DY, जिसका atomic number होता है 66, guys, expected electronic configuration क्या होगा, XE4F9, 5D1, 6S2, तो अगर आप यह एक electron यहाँ पर jump कर आदो, तो यह क्या हो जाएगा, 4F11, 5D0, 6S2, clear, next देखो, next है holium, holmium में symbol होता है HO, atomic number होता है 67, 27, तो guys, बिल्बकुल वैसी रहेगा, 4D10, 4F10, 5D1, 6S2, अब देखो, यहाँ से एक electron jump किया तो हो गया, 4F11, और यह यह, ठीक है, next देखो, irbium, एक second guys, हमने यह वाला explain कर दिया, यह 9 था तो यह 10 हो जाएगा, है ना, तो 10 करने के लिए एक jump कर जाएगा, और यहाँ पर 3D0, 4S2 हो जाएगा, ठीक है, देखो, irbium, ER इसका symbol, 68 इसका atomic number, guys, क्या हो जाएगा, XE4F11, 6D1, और 6S2, तो देखो जरा, यहाँ पर आपका 11 दिख रहा है, यानि अगर हम इसको even बनाएंगे, तो यह D का electron jump करा देंगे, और आपका बन जाएगा, 4F12, 5D0, 6S2, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है थूलियम, guys, थूलियम मतलब TEM, और TEM का आपका atomic number है, 69, आपका क्या हो जाएगा, XE, 4F12, 6D0, 6S2, तो 12 है, आप एक electron jump कराओगे, तो जाएगा, 4F13, 6D10, और 6S2, clear, नेक्स्ट देखो, याट्रियम, सिम्बल होता है इसका YB, atomic number होता है 70, अब इसको आप कैसे कराओगे, देखो जरा, इसको कैसे कराओगे, XENON, 4F13, 5D1, 6S14, तो अगर यहाँ पर एक electron हो जाए, तो यह completely filled हो जाएगी, तो यह D का electron देखो जाएगा, और हो जाएगा 4F14, 60, 0, और 6S2, तो यानि यट्टियम भी आपकी एक unique possibility हो गए, इसको भी हमने कर दिया, आपके section में बंद, Lutatium LU, atomic number आपका होगे 17, electronic configuration expected क्या होगा, 4F14, 5D1, 6S2, तो गाईज यहाँ पर 14 completely filled है, मतलब आप इसमें electron जंप कर नहीं सकता, तो इसलिए यह वैसा का वैसा रहेगा, तो यह हो जाएगा, XENON, 4F14, 61, 6S2, तो गाईज यह थे हमारे सारे electronic configuration, expected और real, ठीक है, चलो, next oxidation state, the most common and most stable oxidation state of lanthinide क्या होती है, प्लस 3 होती है, कुछ element क्या करते हैं, प्लस 2 oxidation state में और प्लस 4 oxidation state में भी पाए जाते हैं, which they leave behind stable iron, कैसे, जैसे आपका EU plus 2, क्या करता है, XZF7, 4F7 दिखा रहा है, देखो, ऐसी YB iron देखो, क्या कर रहा है, 4F14 में दिखाई दे रहा है, ऐसी XZ plus 4 आप आयन देखो, 4F0, TB plus 4, 4F7, तो यह सब क्या है, यह सब आपके stability gain कर रहे हैं, half filled, full filled, 0 and half filled, जब आपके कोई भी orbit half filled होती है, या फिर completely filled होती है, तो वो क्या करती है, stability को gain करती है, next point, next, देखो, guys, next है, in aqueous solution of cerium plus 4 iron, it is a good oxidizing agent, जो हमारा aqueous solution में cerium iron है, यह good oxidizing agent है, और EU plus 2, और साथ में YB plus 2, यह दोनों aqueous solution में पाए जाते हैं, as a good reducing agent, और इनकी exceptions क्या है, exceptions देख लेते हैं, guys, SM plus 2 iron, आपका XZ, 4F, 6 electronic configuration दिखाता है, TM plus 2, 4F, 13 दिखाता है, PR plus 4, 4F, 1 electronic configuration दिखाता है, मतलब यह हुआ कि जो हमारा CE plus 4 है, यह तो है आपका good oxidizing agent, agent, ठीक है, जबकि आपका EU plus और साथ में YB plus, यह दोनों आपके कैसे हैं, good reducing agent, ठीक, next देखो, next है important points in oxidation state, तो guys, यह बात तो हमने बता दी कि lengthenide series क्या show करते हैं, plus 3 oxidation state show करते हैं, और earlier it was believed that कुछ element जैसे कि आपका samaracium, europeum, yattrium, यह आपके plus 2 oxidation state को show करते थे, आगे पता चला कि कुछ metals ऐसे हैं, जो कि, जो compounds तो रखते हैं और जितने भी elements हैं, जैसे कि आपके lengthenide series के, वो plus 2 oxidation state को exhibit करके compound का formation करते हैं, बट इन एक्वो solution, कुछ metals ऐसे भी थे, lengthenide series में, जो कि, occasionally plus 4 oxidation state को भी occur करते हैं, जिसको कि, हमने आपको already, अपनी पिछली slide में आपको बताया हुआ है, next देखो guys, इन में क्या होता है, oxidation state का uneven distribution होता है, क्यों होता है, क्योंकि इनकी high stability होती है, है ना, half filled, अपने fulfilled sub shells होती हैं, जिसकी वज़े से oxidation state vary करती है, the stability of F sub shell affects the oxidation state of lanthanides, in such a way, the plus 4 oxidation state of cerium is favored as it a novel gas configuration, but it reverts to plus 3 oxidation state, thus act as strong oxidation or even oxidized water through the reaction will be slow, next, guys, अब आते हैं, हमने point पर, देखो oxidation state में समझ में आ गया होगा, क्या-क्या चीज़े थी, पहली चीज़ तो यह थी कि यह नॉर्मली प्लस 3 oxidation state को शो करते हैं, और abnormally यह अपनी 2 और 4 oxidation state को भी शो करते हैं, next, देखो magnetic property का, तो metals are classified in their interaction with the magnetic property, guys, दो field में इनकी magnetic property explain होती, पहली होती यह diamagnetic, if they repel, अगर यह repel कर रहे हैं, तो यह अपनी diamagnetic property को शो करते हैं, अगर यह attract कर रहे हैं, तो यह अपनी paramagnetic property को शो करते हैं, magnetic property have spin and orbit contribution, जो आपकी magnetic property हैं, यह दो तरीके के contribution रखती हैं, पहली spin और दूसरी orbit, इसलिए magnetic moment are given by the formula, magnetic moment का formula क्या होता है, mu is equal to under root 4s, s plus 1, plus L, L plus 1, तो इस formula से हम आपके lengthenite जैफिर actenite के magnetic moments को निकाल सकते हैं, जहाँ पर L क्या है, guys, L आपकी orbital quantum number है, और जबकि आपका S यहाँ पर spin quantum number है, next है guys, all lengthenite iron with the expectation of notation plus 3 iron, और lengthenum plus 3 iron, और notation plus 3 iron, साथ में cerium plus 4 iron, यह आपके nature में paramagnetic होते हैं, तो मतलब कौन-कौन से आपके paramagnetic पता चले हमको यहाँ पर, paramagnetic आपके दो होते हैं, कौन-कौन से, पहला है आपका lengthenum plus 3, lutetium plus 3, और cerium plus 3, यह तीन आपके ऐसे iron हैं, जो कि आपके magnetic property में होते हैं, और paramagnetic होते हैं, बाकी आप चाहो तो यहाँ से इस formula का use करके भी आप magnetic property को निकाल सकते हैं, क्या formula है, अंडरोट 4S, S plus 1, L, L plus 1, नेक्स देखो, गाइस, नेक्स है, why lengthenides show variable oxidation state, हमारे जो lengthenides हैं, मैंने आपको बताया कि common oxidation state, तो plus 3 शो करते हैं, बट variable oxidation state 2 और 4 भी शो करते हैं, क्यों करते हैं, इसका कारण देखो, lengthenides shows variable oxidation state, कौन कौन सी, 2, 3 और 4 oxidation state को शो करते हैं, जबकि इनकी सबसे ज़्यादा stable oxidation state कौन सी होती है, plus 3 होती है, और अगर another state की बात करें, तो guys, यह lose करके electron को, या फिर gain करके electron को, plus 3 oxidation state को, exhibit करते हैं, clear, by that, those ions become strong reducing or oxidizing agent respectively, तो इसकी वजए से यह दो ions हैं, यह या तो reducing हो जाते हैं, या फिर oxidizing agent की तरह है, अपना behave show करते हैं, next है chemical reactivity of lengthenide, चलो chemical reactivity lengthenide के देख लेते हैं, all lengthenide show similarity in the reactivity, जितने भी हमारे lengthenides हैं, वो बिलकुल similarity show करते हैं, reactivity में, but are greater the transition element, और transition element से बड़े होते हैं, this is due to the shielding of unpaid electron, और इसका कारण क्या है, जो इसकी shielding है, unpaid electron की वह है, और वो कौन करता है, वो होती है, आपकी 4F orbital द्वारा, by the 4S, 5P, 6D orbitals, जो आपकी inner 4F orbital है, उसके shield कौन करता है, 5P, sorry, 4F आपको किस-किस को shield करता है, 5S, 5P और 5D को, get readily tanshield with the oxygen and form oxide of M2O3, तो जितने भी हमारे lengthenides हैं, वो M2O3 type के oxide का formation करते हैं, दो आपका, जो CEO2 है, सिर्फ ये एक exception है, जो कि आपका M2O3 type का oxide नहीं बनाता है, यानि cerium आपका XMO2 type का oxide का formation करता है, with hydrogen forming, solid hydride at 300 to 400 Kelvin, next slide की तरफ शल रहे हैं, guys next है, hydrides get decomposed by water, जो हमारे hydrides हैं, वो water द्वारा decomposed हो जाते हैं, वहीं पर हैलाइड की बात करें, तो ये, it can be made by heating, ये गरम करके बनाए जा सकते हैं, किसके द्वारा, हेलोजन के साथ, और the oxide with ammonium halide, और ammonium halide के oxide के द्वारा, chloride as delicate, chloride हमारे delicate होते हैं, जबकि fluoride हमारे insoluble होते हैं, clear, next देखो guys, nitrate, acetate, sulfate are soluble, जो हमारा nitrate है, acetate है, sulfate है, ये सभी soluble होते हैं, जबकि carbonate, phosphate, chromate और oxalates are insoluban in water, जबकि आपके carbonate, phosphate, chromate और oxalates, ये सारे water में insoluble होते हैं, next देखो guys, ionization energy of lanthanides, क्या है ionization energy lanthanide ही, the ionization energy is the energy to needed to remove the valence electron from the atom, जो हमारी ionization energy है, वो क्या है, अगर किसे बोलते है ionization energy, simple way में समझो तो, valence electron से अगर आपको कोई electron निकालना है, तो उसके लिए जो आपकी required energy होती है, उसे हम बोलते है ionization energy, ठीक है, और ionization energy directly किसे relate कर रही है, force of attraction of electron से, clear, hence larger the nuclear charge, जैसे जैसे ज़्यादा आपका nuclear charge होता जाएगा, वैसे वैसे small होती जाएगी आपकी radii, ठीक है न, electrons की radii, larger will be the ionization energy, और जैसे जैसे आपका radii, small होती जाएगी, आपका ionization energy जादा होती जाएगी, क्यों, also the ionization energy will more half filled and fully filled, आपकी half filled के लिए और fully filled के लिए ionization energy बहुत जादा होती है, अगर बात करें, length nights में ionization energy की, तो वो बड़ी होती है, किसे, S block element से, और छोटी होती है, D block element से, क्यों, between which they are placed, क्योंकि उनके बीच में वो रखे गए है, next, देखो density, guys, density की शिरुवात हम कहां से कहते हैं, D is called to M over V से, ठीक है न, तो density being the ratio of mass of substance and its volume, mass of substance and its volume, ठीक है, density of D block element will be more than S block, हमारी जो D block की density थी, वो तो S block से बड़ी थी, among inner transition series, it and density will reverse of atomic radii, मतलब यह हुआ, कि अगर आपके density बढ़ेगी, तो आपके atomic radii कम होगी, ठीक है, they have high density, यह क्या करते हैं, high density रखते हैं, किसके विच में, 6.7 से 9.7 gram centimeter cube inverse तक, ठीक है, it increases with increased atomic number, और यह बढ़ती जाती है, जैसे जैसे आपका atomic number बढ़ता जाता है, next है guys, lengthenide का boiling point and melting point, they have fairly high boiling and melting point, but no definite trend in the melting point and boiling point, guys, lengthenides की, जो melting point होता है, जो boiling point होता है, दोनों जादा तो होता है, बट उसका कोई correct trend नहीं है, समझ पार है हो आप, तो इसलिए हमने लिखा, they have fairly high melting point, बट कोई इसका definite trend नहीं है, next है, formation of colored iron, lengthenide iron can have electron in F orbital, so empty orbital like D element, when a frequency of light is observed, जब एक light की frequency observed होती है, the light transmit exhibit color complementary to the frequency observed, next देखो, inner transition element can absorb frequently visible reason, to use FF transition and produce visible color, guys, इस चीज़ को बहुत simple language में समझते हैं, जैसे आपकी दो, एक है ground state और एक है आपका excited state, तो ground state से जब electron excited state में जाएगा, तो energy को absorb करेगा, और जब वो excited state से ground state में आएगा, तो energy को emit करेगा, clear, absorb और emit, अब सुनो, जब ये energy को absorb करेगा, तो जिस wavelength को वो absorb करेगा, उसके complementary color की wavelength को वो emit करेगा, तो वही color हमको दिखाए देगा, जिसके लिए आप color wheel का भी help ले सकते हो, ठीक है, तो यही चीज मैंने इसमें आपको लिखी हुई है, next है, many of the lengthenide are silver white, बहुत सारे ऐसे lengthenides हैं, जो कि आपके silver white है, lengthenide iron with plus 3 oxidation state, वो lengthenide जिनकी oxidation state plus 3 होती है, वो colored होते हैं, किसमें, both में, किसमें solid state में भी, और aqueous state में भी, ठीक है, color of cation depend on the number of unpaired electron, जो cation का color है, वो किस पर depend कर रहा है, number of unpaired electron पे, with xf electron, have same colored as of electron of element, देखो, जिनके electron same है, unpaired electron same होंगे, उनका color भी same होगा, simple way में बोलें, तो जिनके orbitals में, same number of unpaired electron होंगे, उनका color भी same होगा, next है uses of lengthenide, क्या-क्या uses है lengthenide के, पहला है metrological applications, metallurgy में इसका use किया जाता है, some of the ally of lengthenide element, find important metallurgical application as reducing agent, यह जितने भी आपके lengthenide, उसमें जो कुछ ऐसे भी element है, जो कि metallurgy application में as a reducing agent यूज़ किया जाते हैं, जैसे कि हमारा मिश्मेलिमेंट, या फिर मिश्मेटल, next है ceramic application, ceramic application जैसे C plus 3 oxidation state में, और plus 4 oxidation state में, इनके oxide glass को polish powders करने में, या फिर polishing करने में यूज़ किया जाते हैं, ND और PR oxide are expensively used in coloring glass, right, in the production of standard light filtered, next देखो, catalytic application, what is the catalytic application, some lengthenide compounds are used as catalyst, कुछ आपके lengthenide compounds, catalyst की तरह यूज़ किया जाते हैं, for example, cerium phosphate is used in petroleum, cracking as a catalyst, कि आपका जो cerium phosphate है, वो petroleum की तरह यूज़ किया जाता है, जैसे cracking as a catalyst, ऐसे electronic applicants में भी इसको यूज़ किया जाता है, जैसे ferromagnetic garnets of LN2O3, 0.FE2O3, type are used in microwave device, इस type के जो आपके ferromagnetic gadgets हैं, वो आपके microwave device में यूज़ किया जाते हैं, guys, nuclear application में भी इसका use किया जाता है, कैसे use किया जाता है, used as in nuclear control device, shielding device, और fluxing device, SM 140, EU 153, GD 155, GD 157, DY 164, some of important isotopes are in used nuclear technology, ये आपके कुछ ऐसे isotopes हैं, जो कि nuclear technology में use किया जाते हैं, lengthenauts के oxides के अगर बात करें, तो guys, ये आपके phosphorus में बहुत useful होते हैं, in fluorescent material, वही पे आपके ceramic sulfate is a good analytical oxidizing agent, जो आपके ceramic sulfate होते हैं, वो एक बहुत अच्छे analytical oxidized agent भी होते हैं, तो guys, ये था हमारा topic, जिसमें हमने पूरे lengthenide को discuss किया, जिसमें मैंने आपको periodic table में lengthenide की position को, साथ में उनके journal trends को, physical chemical properties को, oxidation state को, और colors को भी बताया, तो guys, अभी के लिए बस इतना ही, next lecture में हम पढ़ेंगे actenoids, तो अभी के लिए, thanks for watching.